जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज मंगलवार और अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग दोनों एक साथ। देखिए, अमृत सिद्धि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग जब हमें मिलते हैं तो हम कोई भी नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले धैर्य को बनाए रखें, बाधाओं से विचलित ना हो। क्या करें? श्री jain mandir जी या स्थानक में समय व्यतीत करें। वृषभ राशि वाले नए दोस्तों से दूरी बनाएं, विश्वास को टूटने ना दें। क्या करें? चांदी के गिलास में पानी भरकर रखें, उसी से पानी पिएं। मिथुन राशि वाले पति पत्नी के बीच तनाव ना बढ़ने दें, समय अच्छा नहीं है। क्या करें? अगर संभव हो तो गौशाला में जाकर गायों की सेवा करें। कर्क राशि वाले शांति से समय व्यतीत करें, वाहन बिल्कुल भी तेज ना चलाएं। क्या करें? कुत्तों को रोटी डालें। सिंह राशि वाले लंबी दूरी की यात्रा का योग, रुके कार्य बनेंगे। क्या करें? सेवकों की यथासंभव मदद करें। कन्या राशि वाले परिजनों से तालमेल बैठाएं, किसी का भी विरोध ना करें। क्या करें? ऐसी आहुसा नमे की दो माला फेरें। तुला राशि वाले सेवकों पर क्रोध से बचें, ग्राहकों को नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। क्या करें? आज ज़्यादा से ज़्यादा समय मौन रहें। वृश्चिक राशि वाले भावुकता में निर्णय ना लें, कल तक निर्णय टालें। क्या करें? सभी परिजन खीर का सेवन करें। धनु राशि वाले शरीर के अनुसार भोजन लें, स्वास्थ्य का ध्यान रखना बहुत जरूरी। क्या करें? ओम ह्रीं श्री चंद्रप्रभु जिनेन्द्राय नमः की दो माला फेरें। मकर राशि वाले मानसिक तनाव बढ़ सकता है, जल्दबाजी ना करें। क्या करें? केसर का टीका माथे पर लगाएं। कुंभ राशि वाले व्यापार में सावधानी रखनी जरूरी, उधारी से बचें। क्या करें? मोरपंख व्यापार के स्थान पर रखें। मीन राशि वाले आज पदोन्नति का अवसर, व्यापार में भी तरक्की के चांस। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का अड़तालीसवां काव्य बारह बार पढ़ें।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, श्री भक्तांबर स्तोत्र का उनतीसवां जो काव्य होता है, यह नेत्र पीड़ा और नशीले पदार्थ का प्रभाव कम करने में बहुत उपयोगी होता है। अगर आपको नेत्र पीड़ा है या नशीले पदार्थ का प्रभाव आपके ऊपर या आपके किसी परिजन के ऊपर है तो उसे आप उनतीसवां काव्य लगातार सुनाएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो इन दोनों समस्याओं से हमें काफ़ी हद तक छुटकारा मिलेगा। साथ ही डॉक्टरी चिकित्सा भी हमें लेनी चाहिए। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है रोहित बाना जी ने मुंबई से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, चरण स्पर्श। गुरुजी, मेरी जिज्ञासा ये है कि ज्योतिष में जो विंशोत्तरी दशा होती है उसके अनुसार शुक्र की दशा कितने वर्ष की होती है और क्या यह कम ज़्यादा हो सकती है। देखिए रोहित जी, आपने जो सवाल किया है बहुत अच्छा सवाल है। मैं आपको बता दूं, विंशोत्तरी दशा के अनुसार शुक्र की दशा 20 साल की होती है और नौ ग्रहों में सबसे लंबी शुक्र की ही दशा होती है और इसको कम ज़्यादा नहीं किया जा सकता। हाँ, अंतर्दशा हर दशा के साथ जो अंतर्दशा चलती है उसमें समय कम ज़्यादा होता रहता है, लेकिन अगर हम महादशा की बात करें तो यह निश्चित रूप से 20 साल की होती है। बंधुओं, इसी के साथ आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।